नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। भारत में बना संक्रमण का टीका, संक्रमितों पर परीक्षण शुरू। जैव प्रौद्योगिकी विभाग की सचिव रेणु स्वरूप ने बृहस्पतिवार को कहा कि जायडस कैडिला द्वारा संक्रमण के लिए स्वदेश विकसित टीका का मानव पर परीक्षण शुरू करना आत्मनिर्भर भारत बनाने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम है। जायडस कैडिला ने बुधवार को कहा था कि उसने अपने संक्रमण टीके के परीक्षण के तहत प्रथम एवं द्वितीय चरण का क्लिनिक परीक्षण शुरू कर दिया है। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार पिछले 24 घंटे से मानसून कमजोर है और इस पूरे हफ्ते भर मानसून कमजोर रहने की संभावना है। मौसम विभाग के अनुसार 16 से 23 जुलाई के बीच दिन में सामान्य से कम बारिश होगी, जबकि दोपहर हल्के बारिश होने की संभावना है। बता दें कि इस दौरान लोगों को उमस भरी गर्मी का सामना करना पड़ रहा है। राज्य में 24 से 30 जुलाई के बीच सामान्य बारिश होने की संभावना है। झारखंड में पहली आदिवासी लड़की स्टेट टॉपर। बुधवार को सीबीएसई की दसवीं बोर्ड की परीक्षा का रिजल्ट घोषित कर दिया गया है। इसमें लड़कों के मुताबिक लड़कियों ने तीन दशमलव एक सात प्रतिशत बेहतर प्रदर्शन किया है। ऐसा ही कुछ झारखंड में भी देखने को मिला है, जहां की स्टेट टॉपर भी एक लड़की है। खास बात यह है कि झारखंड बनने के बाद ये पहली बार होगा जब कोई आदिवासी समाज की लड़की ने स्टेट टॉपर बनकर अपना नाम रोशन किया है। बता दें कि झारखंड की राजधानी रांची के डीएवी हेहल की दसवीं की छात्रा लिंजा उरांव ने दसवीं बोर्ड में झारखंड टॉप की है। झारखंड में आज दो सौ उनचालीस नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो रांची से इकतालीस, पूर्वी सिंहभूम उनचालीस, गढ़वा बत्तीस, कोडरमा सत्ताईस, हजारीबाग छब्बीस, धनबाद तेरह, चतरा दस, सिमडेगा दस, palamu नौ, गिरिडीह सात, गुमला पाँच, पाकुड़ पाँच, लोहरदगा पाँच, जामताड़ा तीन, गोड्डा तीन, dumka दो, पश्चिमी सिंहभूम एक, खूंटी से एक हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या अड़तालीस सौ पंद्रह है, जबकि पच्चीस सौ तेरह लोग स्वस्थ हुए और चौवालीस की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या दस लाख पाँच हज़ार छः सौ सैंतीस है, जबकि छः लाख छत्तीस हज़ार छः सौ दो लोग स्वस्थ हुए और पच्चीस हज़ार छः सौ नौ की मृत्यु हो गई। झारखंड में संक्रमण से छः लोगों की मौत हुई, जो रिम्स से तीन, गोड्डा से एक, जमशेदपुर से एक और चाईबासा से एक हैं। आपको बता दें कि रिम्स में मरने वाले में रांची के रहने वाली इक्यावन वर्षीय महिला सम्मिलित है। वहीं गुमला के रहने वाले पैंसठ वर्षीय बुजुर्ग व गिरिडीह के रहने वाले वृद्ध की मौत हुई है। आपको बता दें कि गुरुवार को 28 लोग स्वस्थ भी हुए हैं, जो चतरा से एक, देवघर दो, पूर्वी सिंहभूम अठारह, हजारीबाग एक, रामगढ़ दो, सरायकेला दो और पश्चिमी सिंहभूम से दो मरीज सम्मिलित हैं। मुख्यमंत्री को फिया फाउंडेशन ने दिए मेडिकल किट्स। मुख्यमंत्री hemant Soren करीब आठ दिन बाद होम क्वारंटीन से बाहर निकलकर गुरुवार को झारखंड मंत्रालय पहुंचे। इस दौरान झारखंड मंत्रालय में अजीम प्रेमजी फाउंडेशन की ओर से लगभग तीन दशमलव दो आठ करोड़ रुपए का मेडिकल किट्स फिया फाउंडेशन की ओर से मुख्यमंत्री को दिया गया। आपको बता दें कि इस मेडिकल किट्स में बारह हजार सात सौ पीपीई किट्स, बीस हजार तीन सौ मास्क व पाँच ट्रू नेट मशीन और दो थर्मो फिशर मशीन सम्मिलित हैं।
राज्य सरकार होल्डिंग टैक्स में छूट दे, आशा लकड़ा। आशा लकड़ा ने राज्य सरकार से होल्डिंग टैक्स में छूट देने का आग्रह किया है। मेयर ने कहा कि निगम ने 9 जून 2020 को बोर्ड की बैठक में होल्डिंग टैक्स के भुगतान में शहरी वासियों को राहत देने का निर्णय लिया था, जिसके तहत वित्तीय वर्ष 2020-21 में 1000 वर्ग फीट तक के भवनों का होल्डिंग टैक्स माफ करने और 1000 वर्ग से अधिक क्षेत्रफल वाले भवन मालिकों को होल्डिंग टैक्स के भुगतान में पचास फीसदी छूट देने का निर्णय लिया था। सैनिटाइजर पर 18 प्रतिशत जीएसटी लगेगा। वित्त मंत्रालय ने कहा है कि सैनिटाइजर भी साबुन, डेटॉल समेत अन्य के समान कीटाणुनाशक हैं, जिस पर जीएसटी व्यवस्था के तहत 18 प्रतिशत शुल्क लगता है। वित्त मंत्रालय ने कहा है कि हैंड सैनिटाइजर के मैन्युफैक्चरिंग में उपयोग होने वाले विभिन्न रसायन, पैकिंग सामग्री और कच्चा माल सेवा समेत अन्य पर भी 18 प्रतिशत मॉल एवं सेवा कर लगता है। झारखंड में साढ़े चार लाख प्रवासियों का डेटाबेस तैयार। ग्रामीण विकास विभाग के मिशन सक्षम सर्वेक्षण के माध्यम से साढ़े चार लाख प्रवासियों का डेटाबेस तैयार कर लिया गया है। आपको बता दें कि मिशन सक्षम ऐप के माध्यम से कौशल की पहचान और लोगों की रुचि की जानकारी एकत्र की जा रही है। इस क्रम में पाया गया है कि कुल प्रवासियों में से सैंतीस दशमलव दो प्रतिशत लोग रुचि खेतीबाड़ी में है, जबकि तेरह दशमलव आठ प्रतिशत का पशुपालन की ओर झुकाव है। मनरेगा विभाग में चौदह सौ निन्यानवे पदों पर नियुक्ति। मनरेगा में रिक्त पदों के विरुद्ध नियुक्तियाँ को लेकर कार्रवाई शुरू कर दी गई है। इसके लिए विज्ञापन भी जारी किए जा रहे हैं। यह निर्देश दिया गया है कि 15 अगस्त तक सारी रिक्तियाँ भर दी जाए। आपको बता दें कि कुल मिलाकर चौदह सौ निन्यानवे पद रिक्त हैं, जो बीपीओ नवासी, सहायक अभियंता 115, कनीय अभियंता दो सौ चौरासी, कंप्यूटर सहायक 124, लेखा सहायक पचासी, ग्राम रोजगार सेवक 802 हैं। गढ़वा में बिना मास्क बाहर निकलने पर कार्रवाई शुरू। गढ़वा शहर में संक्रमण को लेकर प्रशासन अलर्ट मोड में है। शहर में मास्क नहीं पहनने वालों के खिलाफ कार्रवाई तेजी हो गई है। इसे लेकर एक दुकानदार के खिलाफ केस दर्ज करते हुए उसे गिरफ्तार कर लिया गया है, लेकिन बाद में थाना से बेल दे दिया गया। आपको बता दें कि पुलिस लगातार मास्क पहनने को लेकर जागरूकता अभियान भी चला रही है। खूंटी जिला उपाध्यक्ष ने नाई समाज के लिए मुआवजा की मांग। खूंटी जिला के आजसू पार्टी के जिला उपाध्यक्ष दीपक कुमार हजाम ने राज्य सरकार को नाई समाज के दयनीय स्थिति की ओर ध्यान आकृष्ट कराते हुए कहा है कि नाई समाज जब से लॉकडाउन हुआ है तब से लेकर आज तक लॉकडाउन का पालन करते आ रहे हैं और पालन करते रहेंगे। नाई समाज की ओर सरकार को ध्यान देने की जरूरत है। झारखंड में दूसरे राज्य जाने को नहीं मिलेगा पास, सिर्फ आने की व्यवस्था। राज्य में ई पास सिस्टम से आम जनता उहापोह में है और दूसरे राज्य की जरूरी काम से जाने के लिए भी निर्णय लेने की स्थिति में नहीं है। इसके सबसे बड़ी वजह यह है कि झारखंड से जाने के लिए पास नहीं बन रहा, सिर्फ यहाँ आने के लिए पास देने का प्रावधान है। अगर आपको दूसरे राज्य में जाना है तो वहाँ के निर्देशों का ध्यान करने के बाद ही यात्रा का प्लान करें।
खलारी में केंद्रीय विद्यालय खोलने की मांग, सांसद। रांची के भाजपा सांसद संजय सेठ ने नई दिल्ली में गुरुवार को मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल से मिलकर खलारी में केंद्र विद्यालय खोलने की मांग की है। सांसद सेठ ने कहा है कि खलारी जो कि कोयला आपूर्ति के क्षेत्र में देश के अग्रिम स्थान रखता है, चूँकि इस स्थान पर पूर्व में केंद्रीय विद्यालय था, लेकिन वह विगत दस वर्षों से बंद पड़ा है, जिसका संचालन सीसीएल कमेटी द्वारा किया जाता था। रांची उपायुक्त का जाँच रिपोर्ट निगेटिव। रांची के उपायुक्त छवि रंजन ने गुरुवार को अपना संक्रमण जाँच करवाया। जाँच में वह निगेटिव निकले। उपायुक्त ने लोगों से अपने अपने घरों में रहने की अपील की, साथ ही बेवजह अपने घरों से बाहर न निकलने का आग्रह किया। लोगों को मास्क पहनकर ही अपने घरों से निकलने को कहा। संक्रमण रोकना मेरी पहली प्राथमिकता, palamu नए उपायुक्त। palamu के नए उपायुक्त शशि रंजन ने गुरुवार को पदभार ग्रहण करते ही अपना कार्य शुरू कर दिया। पदभार ग्रहण करने के बाद समाहरणालय के सभा कक्ष में उन्होंने जिला के विभिन्न पदाधिकारियों से परिचय प्राप्त किया। मौके पर पदाधिकारियों को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि जिला में पूर्व से संचालित कार्यों को जारी रखे। उन्होंने पदाधिकारियों से संक्रमण की रफ्तार को कम करने पर फोकस करने की बात कही। झारखंड में छियानवे पुलिसकर्मी पॉजिटिव। झारखंड राज्य में गुरुवार तक कुल छियानवे पुलिस पदाधिकारी और कर्मी पॉजिटिव पाए गए हैं। इनमें पुलिस उपाधीक्षक स्तर के एक पदाधिकारी, पुलिस निरीक्षक स्तर के दो पदाधिकारी व पुलिस अवर निरीक्षक स्तर के छः, सहायक अवर निरीक्षक के उन्नीस पदाधिकारी, हवलदार के ग्यारह, आरक्षी और चालक के सैंतालीस, चतुर्थ वर्गीय कर्मचारी तीन तथा गृह रक्षक के साथ कुल छियानवे संक्रमित हैं। इनके अलावा पाँच पुलिस पदाधिकारी और कर्मी स्वस्थ भी हो चुके हैं। गिरिडीह के धनवार थाना दरोगा पैंतीस सौ रिश्वत लेते गिरफ्तार। गिरिडीह जिला के धनवार थाना के सहायक पुलिस पदाधिकारी शंभू सिंह को धनबाद निगरानी विभाग की टीम ने गुरुवार को पैंतीस सौ रुपये लेते रंगे हाथों गिरफ्तार किया। वैसे धनवार में रिश्वतखोरों के आरोप में यह दूसरी गिरफ्तारी है। इससे पहले धनवार अंचल के अंचल निरीक्षक को निगरानी विभाग ने गिरफ्तार कर चुका है। रामगढ़ में शारीरिक दूरी का उल्लंघन पर चार दुकानें सील। रामगढ़ जिला के भुरकुंडा बाजार में दो गज शारीरिक दूरी का उल्लंघन व्यापारियों को महँगा पड़ रहा है। गुरुवार की दोपहर एसडीओ कीर्ति श्री पतरातू अंचल अधिकारी व भुरकुंडा थाना प्रभारी ने संयुक्त रूप से अभियान चलाया। इस दौरान दो गज शारीरिक दूरी का उल्लंघन करने वाले चार दुकानों को सील किया। उधर रामगढ़ जिले की पुलिस अपराध नियंत्रण के लिए बुधवार पूरी रात हाई अलर्ट पर रही। पूरे जिले के सभी थाना प्रभारियों ने इस विशेष अभियान के दौरान पैदल मार्च किया।
झारखंड में सैंतीस प्रतिशत प्रवासी खेती करना चाहते हैं। राज्य में लौटे प्रवासी में सैंतीस दशमलव दो फीसदी खेतीबाड़ी में रुचि रखते हैं और कृषि आधारित आजीविका शुरू करना चाहते हैं। दूसरी तरफ तेरह दशमलव आठ प्रतिशत प्रवासी पशुपालन को रोजगार का साधन बनाना चाहते हैं। आपको बता दें कि यह तथ्य ग्रामीण विकास विभाग के मिशन सक्षम मोबाइल ऐप के जरिए प्रवासियों के कौशल की पहचान, रुचि और अन्य जानकारी के लिए कराए गए सर्वे में सामने आया है। मिशन सक्षम सर्वे के जरिए अब तक करीब चार लाख छप्पन हजार प्रवासियों का डाटाबेस तैयार किया जा चुका है। बेहतर बारिश नहीं होने से 25 प्रतिशत धान की रोपनी। मौसम की बेरुखी से न सिर्फ कोल्हान प्रमंडल के तीनों जिला के किसान संकट में है। पर्याप्त बारिश नहीं होने के कारण धान की रोपनी किसान नहीं कर पा रहे हैं। जिला के किसान अमूमन जुलाई के अंत तक धान की रोपाई पूरी कर लेते हैं। पिछले वर्ष भी बेहतर बारिश नहीं होने के कारण किसान अगस्त तक धान की रोपनी किए थे। आपको बता दें कि इस वर्ष की बारिश की रफ्तार को देखकर किसान चिंतित हैं। उन्हें लग रहा है कि इस वर्ष भी अगस्त तक उन्हें धान की रोपनी करनी पड़ सकती है। बिहार झारखंड के सर्वश्रेष्ठ किसान रांची के गंदुरा उरांव। रांची के मांडर प्रखंड गांव के प्रगतिशील किसान गंदुरा उरांव को गुरुवार को भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद नई दिल्ली ने सम्मानित किया। कृषि अनुसंधान परिषद के स्थापना दिवस के अवसर पर बिहार व झारखंड के सर्वश्रेष्ठ किसान के रूप में उन्हें पुरस्कृत किया गया। आपको बता दें कि उरांव को इससे पूर्व भी कई बार पुरस्कारों से सम्मानित किया जा चुका है। पीएलएफआई ने रांची के तुपुदाना में की पोस्टरबाजी। रांची के तुपुदाना क्षेत्र में प्रतिबंधित उग्रवादी संगठन People's Liberation Front of India ने एक बार फिर अपनी उपस्थिति दर्ज कराते हुए गुरुवार को पोस्टरबाजी की है। आपको बता दें कि इस पोस्टरबाजी के बाद पूरे इलाके में दहशत का माहौल है। टोरियन स्कूल के समीप जंगल इलाके में पीएलएफआई संगठन की ओर से पोस्टरबाजी कर खदान मालिक और क्रशर मालिक को धमकी दी गई है। दिल्ली में मानव तस्करी से बचाई गई झारखंड की बेटी मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री hemant Soren ने डीजीपी एमवी राव व गुमला के उपायुक्त को निर्देश दिया है कि दिल्ली के हरिनगर से मुक्त कराई गई मानव तस्करी की शिकार 16 साल की नाबालिग की सकुशल वापसी कराए। मुख्यमंत्री ने गुमला की इस बेटी को रेस्क्यू कराने के लिए दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष स्वाति मालीवाल को भी धन्यवाद दिया है और कहा है कि सामूहिक प्रयास से ही मानव तस्करी को रोका जा सकता है। जैक ट्वेल्थ रिजल्ट आज एक बजे जारी। झारखंड इंटरमीडिएट की परीक्षा दे चुके विद्यार्थियों के लिए खुशखबरी है। लंबे समय से इंतजार कर रहे विद्यार्थियों का रिजल्ट आज शुक्रवार 17 जुलाई 2020 को जारी किया जाएगा। झारखंड अधिविद्य परिषद द्वारा इंटरमीडिएट का रिजल्ट ऑनलाइन घोषित किया जाएगा। शिक्षा मंत्री द्वारा ये रिजल्ट ऑनलाइन घोषित किया जाएगा। आपको बता दें कि अभ्यर्थी जैक की आधिकारिक website jac dot N I C dot in या जैक रिजल्ट डॉट कॉम पर लॉगिन कर अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों को व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें। आप कमेंट में अपना सुझाव दे सकते हैं। Thank you.